आज हम लोग इस वीडियो में SSC CHSL 2020 का exam analysis करेंगे, जो Tier -1 के Shift -2 में पूछा गया है। तो Shift -2 में टोटल इंग्लिश का क्वेश्चन जो है 25 क्वेश्चन आया था और इंग्लिश का सेक्शन जो है वाज इजी, इजी वाला सेक्शन है बहुत ज़्यादा। और अगर हम लोग ओवरऑल डिफ़िकल्टी लेवल का बात करें तो the SSC CHSL 12 October shift 2 was easy to moderate level, यानी कि इजी टू मॉडरेट लेवल का था, उतना भी हार्ड नहीं था। तो चलिए देखते हैं questions asked in English section. English section में क्या-क्या क्वेश्चन पूछा गया था। तो पहला तो है क्लोज टेस्ट। क्लोज टेस्ट मतलब हम लोग तो जानते ही हैं कि एक पैराग्राफ की तरह दे दिया जाता है और उसमें कुछ वर्ड जो है मिसिंग रहता है और उसी को हम लोग को फिलअप करना पड़ता है। तो इस बार जो सेकंड Shift में आया था वो है on Ratan Tata's life journey. ये जो topic on Ratan Tata's life journey, इसका ही थोड़ा सा टेक्स्ट ले लिया गया था, थोड़ा सा पैराग्राफ लेकर उसी में कुछ कुछ फिल इन द ब्लैंक एक दो ठो वर्ड जो है वो सब पूछा गया था। नेक्स्ट है सिनोनिम्स या एंटोनिम्स, यानी कि कितना सिनोनिम आया और कितना एंटोनिम आया था। तो वर्ड पार्टिकुलरली वर्ड मैं बता देती हूँ, fruitful, agile, concubinage and treason, इन चारों वर्ड्स को लेकर ही सिनोनिम और एंटोनिम दोनों बना था, दो दो करके। अब आता है आपका ईडियम। एक ईडियम आया था action speaks louder than words. अब आता है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन पे। तो वन वर्ड सब्सटीट्यूशन जो है एम बी डेक्स्टेरस, ये जो वर्ड है इसका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आया था। मतलब कि एक बड़ा सा Sentence दे दिया जाता है और उसका हम लोगों को एक ही ठो वर्ड, एक पार्टिकुलर वर्ड जिससे कि उस Sentence का पूरा मीनिंग निकल जाए, वो निकालना होता है। तो एम बी डेक्स्टेरस जो है उसका ही वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आया था। वॉइस चेंज में से दोस्तों 3 क्वेश्चन आया था। फिर फिल इन द ब्लैंक आया था डेमाइस का, मतलब कि एक Sentence होता है और, और उसमें एक डिफरेंट सा एक ठो वर्ड होता है जिसको हम लोग को रिप्लेस करके ऑप्शन में दिए गए वर्ड्स को किसी एक को चूज़ करके वहाँ पे लिखना होता है। दोस्तों पैराजम्बल्स में से हम लोगों का 3 क्वेश्चन आया था। Sentence में एरर्स को फाइंड आउट करने वाला 2 क्वेश्चन आया था। Find the wrongly spelled word वो आया था एम्बेसडर और अनाउंसमेंट। और लास्ट में है एप्पल पाई ऑर्डर, यानी कि Sentence को सही ऑर्डर में सजाने वाला जो क्वेश्चन होता है आप लोगों को तो पता ही है, वो वाला भी बचा हुआ क्वेश्चन आया था। तो बहुत सारे कॉमन क्वेश्चंस आए हैं Shift -1 और Shift -2 और Shift -3 में से बहुत सारा कॉमन मिल रहा है, क्योंकि इस बार काफ़ी क्वेश्चंस जो है कॉमन है। तो जिन स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम अभी तक आया नहीं है बल्कि आने वाला है SSC CHSL 2020 का, तो वो लोग अगर इन सभी चीज़ों का प्रिपरेशन करके जाए तो फिर उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा।